प्रदेश अध्यक्ष वी रेंद्र कुमार ने लिया जल समाधी पुलिस ने जबरिया गंगाजी से बाहर राजस्ट संग्रह सीजनल अमीन कर्मचारी सेवक वेलफेर असोसियेशन लंबे समय से शासना देश व पुलिस ने बलपुर्वक सत्या ग्रहियों को गंगाजी से एक घंटे बाद बाहर निकाल दिया इसके बाद जलादिकारी व अपर जलादिकारी वितर एवं राजस्ट से वारता हुई जिसने चलन समती की बैठकार जून को बिलाकर सीजनल संग्रहमीनों व अनुसेवकों की विन्यमितिकरण की कार्यवाही की जायेगी प्रशासन के अधिकारियों से वारता के बाद हुई समझोते के तहट आन्बेलन को स्थगित कर दिया गया सीजनल संग्रहमीन व अनुसेवकों की मानगों को जल्ब पोरा करने का आशवासन दिया गया विरेंद्र कुमार ने बताया कि पिछले छे वर्षों से विन्यमितिकरण के लिए संगहर्ष कर रहे हैं लेकिन प्रशासन के अधिकारियों की हट धर्मिता के कारण विन्यमितिकरण नहीं हो पा रहा है कार्यक्रम में प्रदेश अध्यक्ष विरेंद्र कुमार, कार्यवाहक जया अध्यक्ष प्रवीन वाजपाई, संजेश श्रीवास्तव, सुरेंद्र मिश्रा, सत्येंद्र कुमार, शेलंदर त्रिवेदी, राजेश मिश्रा, राजेंद्र सिंग, सही महमत, गोविंद कुमार आधी उपस्थित थे कानपूर से समवाददाता किशोर मोहन गुप्ता की खास रिपोर्ट सीजनल संग्रामीन और सीजनल संग्राउन से वक पिछले छे साल से सासना देश और परिशदा देश के अनुपालन में जिला प्रशासन से भिनिमिती करण की मांग कर रहे हैं दर्जनों बार जिला दिकारी और अपर जिला दिकारी बित्यों राजस से बातच्वित हो चुकी है चैन समीती का गठन हो चुका है बार बार चैन समीती की बैठक टाली जा रही है हम लोग की उमर इस समय कुछी की 50 साल हो गई कोई 55 साल का हो गया कोई 58 साल का हो गया परिवार और बच्चे भुखमरी के सिकार हैं और जिला प्रशासन सरकार के आदेश के अनपालन में जो है बिनिवितिकर्ण की कारवाई नहीं कर रहा है जिससे छुपद हो करके हम लोग आज यहां पर जल सत्यागरा जल समाधी करने जा रहे हैं अगर हमारे सरीर को कुछ हो जाता है तो इसका जिम्मेदार जिला प्रशासन होगा